झांसी में पुलिस की दबंगई देखने को मिल रही है। खबर से बौखलाए थाना प्रभारी और उनके कारखास ने पत्रकारों को धमकी तक दे डाली। जी हाँ, झांसी में इन दोनों पुलिस की खुलेआम दबंगई देखने को मिल रही है, जहां खबर चलाने पर पत्रकार को फर्जी मुकदमे में फंसाने व गाली गलौज करते हुए अभद्रता करने का मामला सामने आया है। इसकी शिकायत पत्रकारों के संगठन ने मऊरानीपुर पुलिस क्षेत्राधिकारी से करते हुए कार्रवाई की मांग की है। बताया जा रहा है कि एक रोज पहले झांसी के लहचूरा थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले ग्राम सोनकपुरा में दो पक्षों में विवाद हुआ था, जिसमें एक व्यक्ति द्वारा कुल्हाड़ी लेकर जान से मारने की धमकी का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। इसकी खबर को मऊरानीपुर मीडिया क्लब के पत्रकारों द्वारा अपने अपने चैनल और समाचार पत्रों में प्रकाशित व प्रसारित की गई थी। इससे बौखलाकर थाना प्रभारी अमरनाथ सिंह यादव व उनके कारखास विकास सिंह द्वारा, जो हमेशा बिना वर्दी के ही थाने में मौजूद रहते हैं, उन्होंने मीडिया क्लब के पत्रकार साथी रजनीश दुबे को रास्ते में रोका और गाली गलौज करते हुए फर्जी मुकदमे में फंसाने की धमकी दी है। आरोप है कि जब मीडिया क्लब के साथी रजनीश दुबे कहीं जा रहे थे, तभी उन्हें रोककर गाली गलौज करते हुए फर्जी मुकदमे में फंसाने की धमकी दी गई। साथ ही मीडिया क्लब के पत्रकारों को भी गाली दी गई। इसकी शिकायत करते हुए मीडिया क्लब के लोगों ने मऊरानीपुर पुलिस जिसकी शिकायत मीडिया क्लब के लोगों ने मऊरानीपुर पुलिस क्षेत्राधिकारी अरुण कुमार चौरसिया से करते हुए जांच कर कानूनी कार्रवाई की मांग की है। आरोप यह भी है कि पुलिस द्वारा आरोपी पक्ष से साठगांठ करके पीड़ित का मुकदमा दर्ज नहीं किया जा रहा था, लेकिन जब पत्रकारों ने निष्पक्ष खबर चलाई और वीडियो सामने वायरल हो गया तो पुलिस को मामला दर्ज करना पड़ा था और इसी बात से पुलिस के रिपीट और इसी बात से थाने के लोग पत्रकारों से खफा हो गए थे, जो पत्रकारों को पीठ पीछे फर्जी मुकदमे में फंसाने की बात कह रहे हैं। मऊरानीपुर से Ravi Parihar की रिपोर्ट।